एक परिवार बारा सु सदैस्चे तिन सो पचास वोट असम में रोन बहादूर थापा फैमिली में हैं सबसे ज़्यादा वोटर तिन सो पचास वोटर हैं एक ही परिवार में टोटल बारा सु सदैस्चे हैं साट साल से असम के सोनितपुर में रहे रहा है ये परिवार असम में 14 लोक्षबा शीटों के लिए चुनाओ तीन फेज में होंगे जिसकी तारिखे 19 अपरेल 26 अपरेल और 7 मई है पहले फेज के लिए यहां चुनाओ परचार खतम हो गया है और वोटर अब मतदान के लिए तयार है यहां सोनितपुर जिले में भी वोटिंग होनी है जहां एक ऐसा परिवार है जिसमें 350 वोटर्स है यह परिवार अपने मतादिकार का इस्तिमाल करने वाले सबसे बड़े परिवारों में शेख है दिवंगत रोन बहादुर थापा के इस परिवार में वोटिंग को लेकर खाशा उत्सा है बारा भाई नो बहने हैं परिवार में सोनितपुर के नेपाली, पाम गाउं के ग्राम परधान और दिमंगत रोन बहादूर के बेटे तिल बहादूर भापा ने बताया है तिल बहादूर थापा ने बताया है कि उनके परिवार में 350 लोग हैं जो वोड डाले के पातर हैं उन्होंने कहा है कि मेरे पता 1964 में मेरे दादा के साथ यहां आए और यहीं पर बश गए मेरे पता की पांच पतनिया थी और हमारे बारा भाई हैं नो बहने हैं अगर हम सभी बच्चों की गिंती करें तो हमारे परिवार के कुल बारा सो सदश्चे हैं 35 साल से ग्राम परधान तिल बादूर ने कहा हमारे बच्चों ने उच्छ सिक्ष्या प्राप्त की है लेकिन उने कोई सरकारी नोकरी नहीं मिली हमारे प्रिवार के कुछ सदश्चे बैंगलूरू चले गए और प्राइवेट नोकरी कर रहे हैं कुछ ध्याड़ी मजदूरी का काम कर रहे हैं मैं 1989 से ग्राम परधान के रूप में काम कर रहा हूँ मेरे आठ बेटे और तीन बेटिया हैं मेरे आठ बेटे और तीन बेटिया हैं 150 से ज़्यादा पोते पोतिया हैं रान बादूर के एक और बेटे सरकी बादूर थापा ने बताया कि 1997 में रान बादूर का निदन हो गया था सरकी भी 64 साल के हैं और उनकी तीन पत्निया और 12 बच्चे हैं रान बादूर के 150 से ज़्यादा पोते पोतिया हैं